श्री राधे राधे। भक्तों, जो ठाकुर जी के सच्चे प्रेमी भक्त संत होते हैं उनके अंदर बहुत दिव्य गुण होते हैं। गीता जी के सोलहवें अध्याय में दैवी संपदा और आसुरी संपदा का विवेचन ठाकुर जी ने किया है। वहां पर जो गुण बतलाए गए हैं वो गुण अर्थात दैवी संपदाएं भक्तों के अंदर सहज ही प्रकट हो जाती हैं। बस कन्हैया से प्रेम करने की जरूरत होती है। आसुरी संपदाएं धीरे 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 तिरोहित हो जाती हैं और दैवी संपदाओं का उदय हो जाता है। आज हम जिन भक्त की चरितावली सुना रहे हैं वो संत ब्रह्मानंद जी गोस्वामी, उनके अंदर जन्मजात दैवी संपदाएं थीं। आसुरी संपदाएं तो देखने को भी नहीं मिलती थीं। और वे नित्यानंद जी महाराज जो चैतन्य महाप्रभु के पार्षद थे, उन्हीं के वंश में उत्पन्न हुए थे, चौथी पीढ़ी में। महाराज ये बहुत ही महान बहुत ही महान संत थे। परंपरा के अनुसार ये पूज्य गुरु थे सबके, क्योंकि नित्यानंद जी सबके गुरु माने जाते हैं गौड़ी परिवार में, और उन्हीं के वंश में थे। और ये श्री वृंदावन धाम में श्रृंगारवट जो जमुना जी के किनारे जो कालीदह से चीर घाट के बीच में आप चलते हैं तो पड़ता है, इमली तला के निकट में आया, तो वहां पर रहते थे श्रृंगारवट में, जहाँ की राधा रानी का ठाकुर जी ने श्रृंगार किया था। महाराज वे समस्त दैवी संपदाओं से तो प्रोत जीवन वाले थे। बड़ा ही तेज पुंज उनका दिव्य कलेवर था, जलमलाती हुई कांति थी। कीर्तन में ऐसे आवेश में रहते थे कि उनको ये पता ही नहीं होता था कि दुनिया में हैं वो। और किसी के साथ व्यवहार की बात जब आती थी तो उदारता उनकी प्रकट हो जाती थी, अत्यंत उदार। और जब उनकी कोई बात होती थी तो परम दीन, उनसे कभी कोई बात कोई पूछता था तो बड़े मृदुभाषी और भक्ति शास्त्रों में बिल्कुल इतने महान थे ज्ञानी कि उनका व्यक्तित्व प्रकट हो जाता था कि ये महान भक्त हैं और बहुत ज्ञान था। लोग इसलिए भक्ति शास्त्रों के विषय में इनसे जानकारी लेते थे। वे जब कीर्तन करते थे तो उनके साथ एक और भक्त थे नृसिंहानंद जी प्रभु, तो दोनों लोग जब कीर्तन करते तो ऐसा लगता था जैसे निताई गौर प्रकट हो गए हैं। और उनकी कीर्तन की सूचना पा करके स्त्री पुरुष सब लोग भागते थे, दौड़ दौड़ करके श्रृंगारवट की ओर लोग भागते चले जाते थे। और ये प्रभुपाद जी अर्थात ब्रह्मानंद जी महाराज कीर्तन में इतना तन्मय हो जाते थे कि उनको समय का ज्ञान ही नहीं रहता था। और इन्हीं की तरह से दर्शकगण भी बिल्कुल परम प्रेम में डूब जाते थे। कीर्तन के आनंद में न दर्शकों को भूख प्यास का ध्यान रहता था और न इनको ही। लंबे लंबे समय तक लगातार कीर्तन होता था। कभी कभी तो रात में बारह बजे तक लगातार कीर्तन चलता जाता था और दर्शकों को भी प्रेमानंद में विभोर अवस्था में देखते थे। और जब इनको थोड़ा सा ध्यान बाहर का होता था तब ये अपने शिष्य युगल दास को कहते थे, देखो सब लोग कितना ज्यादा प्रेम में डूब गए हैं, इनको भोजन तक की याद नहीं है, इन लोगों को कुछ प्रसाद पवाओ अर्थात भोजन कराओ। और श्री युगलदास जी को अंदाज रहता था कि गुरुदेव किसी भी समय भक्तों की सेवा के लिए प्रसाद देने को बोल सकते हैं, इसलिए वो पहले से तैयार रहते थे कि आज्ञा का पालन करना होगा। समय से पहले ही प्रसाद आदि की व्यवस्था करके रखते थे, क्या जाने कब गुरुदेव का प्रभुपाद का आदेश मिल जाए। और ऐसे आयोजन श्रृंगारवट में अक्सर होते ही रहते थे, जहाँ कीर्तनानंद की धूम मचती थी और सब लोग खड़े होकर के इनके कीर्तन का आनंद लेकर के झूमते थे, नृत्य करते थे, मस्त हो जाते थे लोग। और यदि कभी व्यक्तिगत रूप से कोई व्यक्ति आता था, ब्रह्मानंद जी से कुछ मांगता था, तो उनके पास जो भी कुछ रहता था वो दे देते थे, खाली नहीं जाता था। और न कभी उनके मन में संकोच होता था, उदारता पूर्वक देते थे।
इनके विषय में संत लोग बताते थे कि ब्रह्मानंद जी को भक्तों से बहुत धन प्राप्त हुआ, किंतु महाराज जी ने अर्थात गोस्वामी ब्रह्मानंद जी ने कभी भी एक भी पैसा अपने लिए रखा नहीं, सब का सब परमार्थ में ही दे दिया। पैसा है इनके पास, धन तो अपार भक्तों ने दिया, लेकिन वो सब सेवा कार्य में लगा दिया, अपने लिए कुछ भी नहीं रखा। सभी के पूज्य थे क्योंकि नित्यानंद जी के वंश के थे, पर इतने दीन रहते थे कि जैसे ये गुरु नहीं है, सबके शिष्य हैं, सबकी सेवा करते थे। और एक बार बहुत प्रसिद्ध कीर्तनिया संत थे श्री कृष्णदास बाबा जी, जो कीर्तन के महान गायक थे, वो उत्सव में कीर्तन करने आए थे। तो सारा दिन कीर्तन हुआ और दूसरे दिन नगर कीर्तन था। अब नगर कीर्तन में तो झूम झूम के नाच नाच के रास्ते भर चलना था, तो वो अगले दिन कीर्तन नगर कीर्तन होना है। अब आज दिन भर कीर्तन हुआ था, रात में थोड़ी देर विश्राम करना था कीर्तनिया बाबा कृष्णदास जी को। तो ब्रह्मानंद जी महाराज ने कहा कि कीर्तनिया बाबा कृष्णदास की शैया मेरे निकट में लगाओ। रात में जब बाबा कीर्तनिया बाबा कृष्णदास जी सो गए तो स्वयं महाराज जी ब्रह्मानंद जी उठ करके उनकी शैया के पास जाकर उनका चरण धीरे धीरे दबाने लगे, क्योंकि वो गहरी नींद में सो रहे थे। और चरण दबाते रहे, बहुत देर, घंटों दबाए। एक बार वो जग गए तो बोले कि कौन है भाई? तो ब्रह्मानंद जी महाराज ने कहा कि बाबा आप आराम करो, आपको कल नगर कीर्तन करना है, कल नगर कीर्तन करना है, पूरे दिन का आपका कीर्तन होगा, नगर कीर्तन, आप आराम करो। ऐसे बोल करके उनका चरण दबाने लगे। जब उन्होंने देखा कि अरे महाराज जी चरण दबा रहे हैं, तो उठ करके बैठे, बोले कि महाराज जी ऐसा पाप मत चढ़ाओ मेरे ऊपर। ऐसे ही विनम्र थे, अद्भुत दीनता थी कि सेवा करने में अपना सौभाग्य मानते थे महाराज जी। बहुत ही अद्भुत इनका भाव था। इनके कीर्तन प्रेम की बात तो आप लोगों ने सुन लिया। अब इनकी महानता के विषय में दो बात बता रहा हूँ, दो घटनाएं। ब्रह्मानंद जी गोस्वामी जी कितने महान थे ये आप सुनिए। कितना ऊंची स्थिति थी इनकी भक्ति में, आपको परिचय मिल जाएगा।
एक बार जब वे पूर्णिया में थे तो उनका ज्येष्ठ पुत्र का ठीक मध्यान्ह में परलोकवास हो गया। बड़ा बेटा दिन की दोपहरी में शरीर छोड़ दिया और उसी समय वो पूजा से उठे थे। अब आप समझिए महाराज, जीवन में किस तरह का इनकी किनका किस प्रकार का उच्च आदर्श था। इन्होंने पूजा से जो उठे थे उधर देखा भी नहीं, बड़ा लड़के का शरीर छोड़ चुका था और वे भगवान के मंदिर में प्रवेश कर गए और ठाकुर का भोग लग जाने के पश्चात पुजारी जी से प्रसाद मांग करके ग्रहण किया। इसके पश्चात दैनिक भजन में संलग्न हो गए। जैसे इनको पुत्र के मरने की घटना से कोई संबंध ही न करना हो, बस वो तो धीरे से बोले, जिसकी वस्तु थी उसने ले ली। इसमें उनकी चिंता करने की कोई बात नहीं थी, बिल्कुल चिंता नहीं किए। जबकि आत्मीय स्वजन शोकार्त होकर के क्रंदन कर रहे थे, परिवार के अन्य लोग जो स्वजन थे सब इनके बेटे के निधन से सब रो रहे थे जोर जोर से, बहुत ज्यादा चिंगाड़ मची थी, रुदन की आवाज फैली हुई थी। <clears throat> किंतु इनसे जब पूछा गया तो इन्होंने तो बस सीधी सी एक बात कह दी, जिसकी वस्तु थी उसने ले ली, इसमें चिंता करने कोई बात नहीं। इतनी शांति थी इनके मन में, इतना ज्ञान था, इतना वैराग्य था, इतना प्रभु से प्रेम था, थोड़ा सा भी कुछ भी नहीं बोले। ऐसे में तो लोग, कितने लोग तो भगवान को ही दोष देने लग जाते हैं, कितने अपनी छाती पीट पीट करके रोने चिल्लाने लग जाते हैं, कितने तो खाना पीना भक्ति भजन सब छोड़ देते हैं। लेकिन महाराज ये तो भगवान की पूजा में लगे रहे। पूजा के बाद प्रसाद लेकर फिर मंदिर की सेवा में लग गए। और बस ये नित्य संबंध जिन जिनसे था, अर्थात प्रभु से, उन्हीं को अपना मानते थे, भगवान के अलावा किसी को अपना नहीं मानते थे। ये बंधु बांधवों ने इनके <clears throat> पुत्र के मृतक देह का संस्कार किया, किंतु ये बेटे के मृतक देह के संस्कार में भी भाग नहीं लिए।
और न तो इनके मुख से कभी इस विषय में कोई शब्द किसी ने सुना। अपने इनके बड़े पुत्र के मृत्यु की घटना की बात इनके मुख से कभी निकली नहीं, इसलिए कोई उसके विषय में इनके मुख से कोई चर्चा ही नहीं कभी सुना। इतना ज्यादा प्रभु ने इनको विरक्त बनाया था मन से, और भगवान से इनका इतना ज्यादा गहरा संबंध था कि भगवान के अलावा किसी को संबंध ही अपना मानते ही नहीं थे। और आनंद के स्वरूप थे प्रभु के, भक्ति का आनंद था। और अदोषदर्शी थे, किसी के अंदर दोष नहीं देखते थे। एक बार इनके आश्रित किसी भक्त के चरित्र के विषय में लोगों ने कुछ कहा, अनुचित बात, तो बोले भाई इसमें उसका क्या दोष है, दोष तो मेरा है। यदि मैंने यथा समय उसके संबंध में अपने कर्तव्य का पालन किया होता तो मुझे ये बात क्यों सुननी पड़ती। इतना कह करके उन्होंने उस व्यक्ति को बुलाया जिसके विषय में चारित्रिक दोष लोग बतला रहे थे, और उसको कुछ रुपए किराए का दे करके बोले कि तुम कुछ दिन मेरी बहन के घर जा करके रहो, जब बुलाऊंगा तब आ जाना। न तो उसको थोड़ा सा डांटा फटकारा, न उसको स्पष्टीकरण किया कि दोष के विषय में, न कोई चर्चा की। इतने अदोषदर्शी थे कि उसको अपने पास से बहन के पास भेज दिया और कह दिया कि आप कुछ दिन वहां रहो, जब जरूरत होगी तो मैं फिर बुला लूंगा, बस। और फिर अपने ठाकुर जी की भक्ति में लग गए वो। और राधा कृष्ण भगवान से इतना इनका प्रेम था कि एक बार एक गोवर्धन के सिद्ध संत थे, और जो श्री कृष्णदास नाम था, तो उन्हीं के एक शिष्य थे, वो राधा जी की निज लीला के विषय में कुछ गा के सुनाते थे। और वो जब सुनाना शुरू किए ब्रह्मानंद जी को, तो श्रोता और वक्ता दोनों ऐसे भाव में डूबे कि एक प्रातःकाल से दूसरे प्रातःकाल तक निरंतर राधा रस रसायनों में डूबते रहे महाराज। दोनों ही राधा रानी की लीला और सेवा की बात करते करते बिल्कुल उसी में निमग्न रहे। किसी को पता नहीं हुआ कि चौबीस घंटे बीत गए। ऐसी राधा रानी की प्रति इनकी भक्ति थी।
राधा रस के जैसे समुद्र के मत्स्य थे, अर्थात राधा रानी के दिव्य प्रेम के ही समुद्र में डूबे रहते थे। कथा कीर्तन पूजा आदि के बहाने श्री राधा रानी के मंगल में बहुत गहरे निभृत निकुंज के चरित्रों में डुबकी मारे रहते थे। बाहर निकलना इनको अच्छा ही नहीं लगता था। बस राधा और कृष्ण और गोपीजन, इन्हीं से केवल इनका संबंध था। और बाह्य जगत से इनका संबंध कहा जाए तो केवल इतना ही था कि ठंड में कंबल ओढ़ लिया, बस शरीर का इतना ही ध्यान था और कुछ नहीं। और सन अठारह सौ अट्ठानवे, अर्थात अब से लगभग एक सौ बीस वर्ष पहले की बात है, ज्येष्ठ शुक्ला चतुर्दशी के दिन उन्होंने उस राधा रानी के दिव्य प्रेम समुद्र में ऐसी डुबकी लगाई कि उसकी गहराई में डूबते चले गए और फिर उसमें से इनकी चेतना बाहर नहीं आई और दिव्य भगवत धाम को प्राप्त किए। वृंदावन बिहारी लाल की जय, राधा रानी की जय, श्री राधे राधे, जय श्री राधे।